हेलो स्टूडेंट्स, तो हमने जो है उत्तराखंड के इतिहास के अंतर्गत गोरखा शासन का पार्ट वन पढ़ा था। अब इसमें जो है इसका जो दूसरा भाग है, इसमें हम दो बुक को कवर करेंगे, ठीक है। एक तो बी एस नेगी की बुक है और एक दूसरी बुक है बिष्ट जी की बुक है, तो उससे भी देखेंगे। जो क्वेश्चन छूट गए थे पिछले उसमें पीडीएफ में, वो इसमें आ जाएँगे आपके। जनवरी 1790 में गोरखों ने अमर सिंह थापा, हस्ती दल चौतरिया, सूरवीर थापा के नेतृत्व पर नेतृत्व में कुमाऊं पर आक्रमण किया, ठीक है। तो यहाँ से कॉमन क्वेश्चन बन जाता है कि गोरखों ने कुमाऊं पर आक्रमण कब किया या अधिकार कब किया, तो ये क्या है, 1790 में। गोरखा सेना दो टुकड़ों में बट गई थी, एक काली नदी पार करके सौर क्षेत्र में प्रवेश और दूसरी ने बिसुंग पर अधिकार किया और अल्मोड़ा की तरफ बढ़ी थी, ठीक है। 1790 में हवाल बाग के साधारण से युद्ध में जो अंतिम चंद राजा थे, जो कि बासठवें क्रम के राजा हैं, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चंद वंश में बासठ राजा हुए, सिक्सटी टू, और परमारों में वे थे साठ राजा। तो महेंद्र चंद इसमें परास्त हुआ और अल्मोड़ा किले पर इस तरह गोरखों का कब्जा हो गया और इस प्रकार से जो है गोरखे कुमाऊं में आए। कुमाऊं पर गोरखों के अधिकार के बाद पहला गोरखा सूबेदार या सूबा जिसे बोलते हैं वो था जोगमल शाह नियुक्त हुआ। कुमाऊं पर गोरखों का अधिकार 1790 से 1815 यानी कि 25 साल तक रहा। दूसरा सूबेदार जो था वो काजी नरशाही था। इसी के समय एक घटना भी थी जिसे नरशाही का पाला, नरशाही का मंगल भी कहते हैं या मंगल की रात के नाम से जानते हैं। मंगलवार रात्रि का वो कांड था जब बहुत सारे लोगों को वहाँ से लूट मार की गई, उनकी हत्या की गई। तीसरा गोरखा सूबेदार था अजब सिंह थापा, ठीक है। अजब सिंह थापा के समय 1500 ग्राम का प्रमुख, प्रमुखों का सामूहिक नरसंहार हुआ था। 1806 में चौतरिया बम शाह को सूबेदार बनाया गया, जो कि 1814 तक इस पद पे रहा था। अब है नेपाल का जो गोरखा राज्य था। नेपाल पहले छोटी छोटी 24 रियासतों में बटा हुआ था, उसमें से एक राज्य में नर भूपाल शाह था। नेपाल का एकीकरण का काम पृथ्वी नारायण शाह ने 1742 से 1775 के बीच में किया। उसके बाद उनका पुत्र प्रताप शाह 1778 में आया था। फिर इसके बाद रण बहादुर शाह बना, जिसकी संरक्षिका इंद्र लक्ष्मी थी। 1778 से 1804 तक रण बहादुर शाह राजा रहा था। गोरखा सेना ने 1790 में हर्षदेव जोशी की सहायता से अल्मोड़ा पर अधिकार किया था, इसलिए राहुल सांकृत्यायन ने हर्षदेव जोशी को विभीषण की संज्ञा भी दी है। तो यहाँ पे प्रश्न आपके लिए बनता है कि किसको विभीषण की संज्ञा दी गई, हर्षदेव जोशी को कहा है और राहुल सांकृत्यायन ने कहा है, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन जो है घुमक्कड़ शास्त्र के वो हैं, इन्होंने घुमक्कड़ी को एक विधा का दर्जा दिलवाया और अथा तो घुमक्कड़ जिज्ञासा नाम से ग्रंथ भी लिखा। बहुत सारे ऐसे ग्रंथ यात्रा वृत्तांत इनके मिलते हैं। ठीक है, यात्रा वृत्तांत को इन्होंने विधा का दर्जा दिलवाया था। अब आते हैं आगे 1790 में रण बहादुर शाह जो उस समय की पंद्रह वर्ष का था और उसके संरक्षक थे चौतरिया बहादुर। गोरखों ने सत्रह सौ इक्यानवे में लंगूरगढ़ के किले पर घेरा डाला था। तो ये भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है कि लंगूरगढ़ का युद्ध कब हुआ। तो जो गढ़वाल की तरफ़ सेना आई थी गोरखों की, वो सत्रह सौ इक्यानवे में आई थी। सत्रह सौ बयानवे में यानी एक साल बाद लंगूरगढ़ की संधि हुई है। इसमें प्रद्युम्न शाह ने कुछ धनराशि देना गोरखों को स्वीकार कर लिया था। उत्तराखंड में जो गोरखा शासन रहा उसे गोरख्याली या गोरख्याणी भी कहा जाता है, जो कि अत्याचारपूर्ण शासन का एक प्रतीक माना जाता है। 1803 में अमर सिंह थापा और हस्ती दल चौतरिया के नेतृत्व में गोरखों ने आपदाग्रस्त गढ़वाल पर हमला कर दिया, क्योंकि उस समय भूकंप आया था। 1803 में भूकंप, जो सबसे बड़ा भूकंप था अभी तक का इतिहास का, जिसमें रिक्टर पैमाने पे नौ तीव्रता का भूकंप आया था। 1804 में अमर सिंह थापा और उसके पुत्र रणजोर थापा ने गढ़वाल कुमाऊं का प्रशासन दोनों जगह का अपने हाथ में ले लिया। अब आते हैं यहाँ के गोरखा कुछ शब्दावली। ब्राह्मण दासों को ये लोग कठवा कहते थे और ब्राह्मणों पे इन्होंने जो है कुशही कर भी लगा दिया था। न्यायाधीश को विचारी कहा गया, सैनिकों को जाकरिया जागरिया कहा गया। दो वर्ष के लिए जो सेवा मुक्त सैनिक ढाकरिया होते थे। गोरखा लोग शिल्पकर्मियों को कामी कहा कहते थे। गोरखा लोग नाई को नौ कहते थे और दसाई या दशहरा इनका सबसे प्रिय और सबसे बड़ा त्यौहार है। जो भूमि मंदिरों को दान में देते थे उसको गूंट भूमि कहा जाता था। जैसे और वंशों के समय भी ऐसा कहा गया है, तो गूंट भूमि जो मंदिर को दान में की गई भूमि है। ठीक है, इसके बाद है जब कुमाऊं पर गोरखों का राज हुआ यानी अल्मोड़ा पर 1790 में, उस समय नेपाल का राजा था रण बहादुर शाह। तो यहाँ से भी एक प्रश्न बनता है, सच और झूठ का पता लगाने के लिए दिव्य अग्नि परीक्षा होती थी। ठीक है, तो छह प्रकार के इनके दिव्य थे, दीप थे, जो कि हमने पिछले वीडियो में यानी गोरखा प्रशासन के पार्ट वन में आप देख सकते हो। इसमें तो लिखा है कि दिव्य परीक्षा तीन प्रकार की थी, यानी गोला दीप, कढ़ाई दीप और तराजू दीप, ये तीन मुख्य थे। लेकिन वैसे क्या है, वैसे आपको छह प्रकार याद रखने हैं। ठीक है, गोला दीप में हाथ में लोहे का डंडा रखकर कुछ दूरी तक चलना होता था और गवाह के बयान संदेह होने पर फिर उसको हरिवंश की पोथी की या महाभारत की कसम कराई जाती थी। गोरखा सैनिकों का मुख्य हथियार था खुकरी। गोरखा सैनिक जो खुकरी बनाते थे वो गढ़ी नगर इसका केंद्र था। ठीक है, नेवार जाति के लोहार खुकरियां बनाते थे। गोरखा काल में गढ़वाल कुमाऊं के घरों की छतों पर महिलाओं को चढ़ने पर पाबंदी थी। गोरखे लोग जो थे वो मांस मदिरा के शौकीन थे, सुअर का मांस इन्हें प्रिय था।
गोरखों ने केदारनाथ, बद्रीनाथ, जागेश्वर मंदिरों में तीर्थयात्रियों के लिए सदावर्त भी लगाया था, एक प्रकार का मतलब कर। चंपावत के बालेश्वर मंदिर का जीर्णोद्धार महावीर थापा द्वारा सत्रह सौ छियानवे में किया गया। ठीक है, इसके बाद जो आ जाता है आपका इंपॉर्टेंट, गरुड़ जाति के जो गोरखे हैं वो है मोस्टा को अपना इष्ट देवता बताते हैं। गोरखाली इनकी राजभाषा थी। नेपाल का समूचा जो साहित्य है वो नेवारी राजभाषा के अंतर्गत मिलता है। रेपर जो थे विद्वान, उन्होंने 1808 से 1811 के मध्य गढ़वाल का सर्वेक्षण किया था और उस समय यहाँ पर गोरखों का ही राज था। गोरखों के समय कहावत थी कि ब्राह्मणों के पैर पूजे जाते हैं, सिर नहीं। इन्होंने घुरई पिछई नामक टैक्स भी लगाए जो दो रुपये प्रत्येक परिवार के नाम से देना पड़ता था। इसके अलावा जो गोरखा कालीन कर थे, जैसे बताया ब्राह्मणों पे कुसई कर, बाकी जो पहले से चल रहे थे छत्तीस रकम बत्तीस कलम, इस गोरखों ने इस कर को समाप्त कर दिया। पोंगाड़ी कर, ये भूमि कर होता था और इससे अच्छी इनकम होती थी, डेढ़ लाख सालाना, और इसी से सैनिकों का वेतन दिया जाता था। टीका भेंट कर विवाह के समय होता था। मांगा कर जो होता था प्रत्येक नौजवान से इसके अंतर्गत क्या होता था, एक रुपया लिया जाता था। इसके बाद था टांड कर बुनकरों पर, तान कर या टांड, तिमारी सैनिकों को देय वेतन, यानी फौजदार को चार आना, सूबेदार को दो आना मिलता था तिमारी में। सलामी ये एक प्रकार का नजराना, ये भी एक टैक्स है। मिझारी कर जो कि जागरिया ब्राह्मणों से लिया जाता था। मौकर यानी मवासे के ऊपर प्रति परिवार लगता था। सायर सीमा और चुंगी पे। मरोकर कोई पुत्रहीन व्यक्ति है उससे लेते थे मरोकर। ठीक है, इसी प्रकार आगे आ गया घी कर है, रहता कर है, रहता है जो गांव छोड़ के लोग चले जाते थे उन पे लगता था। बहता कर छिपाई गई संपत्ति पर, अगर आपके घर में कोई छिपा हुआ यानी गढ़ा हुआ खजाना मिला है और आप उसे छिपा रहे हो तो उस पर फिर गोबर और पुछिया कर, दोनिया कर जो पशु चारकों द्वारा वसूला जाता था। राज कर्मचारियों से जब लगान की बाबत पूछताछ की जाती थी, जान्या सुन्या कर देना पड़ता था। अगर आप पूछ रहे हो गोरखा अधिकारियों से, कर्मचारियों से कि ये फलां टैक्स क्यों लिया जा रहा है, तो एक और टैक्स लिया जाएगा जान्या सुन्या। गांव के जो प्रधान या थोकदार के अधीन होते थे, जिन्हें राज कर के अलावा दस्तूर देना पड़ता था। ठीक है, इसके बाद दिया है अंग्रेज और गोरखों के बीच टकराव। भीमसेन थापा जो थे ये नेपाल के प्रधानमंत्री थे और अंग्रेजों से जो है इन्होंने 200 गांव छीने थे। ठीक है, भीमसेन थापा ने।
अच्छा, इसके बाद जो महत्वपूर्ण आ जाता है आपका, अमर सिंह थापा का जो पुत्र था वो था रणजोर थापा। तेईस अप्रैल 1815 को गणनाथ दांदा डांडा युद्ध हुआ, जिसमें हस्ती दल चौतरिया मारा गया। 25 अप्रैल को अंग्रेजों ने अल्मोड़ा पर हमला किया, यानी ये अल्मोड़ा युद्ध है। 27 अप्रैल को गार्डनर और बमसा के बीच संधि होगी। 28 अप्रैल को बमसा और कर्नल निकोलस के बीच संधि हुई, यानी लगातार अप्रैल में एक के बाद एक घटनाक्रम लगातार चल रहा है। फिर आता है महत्वपूर्ण 2 दिसंबर 1815 गजराज मिश्र और कर्नल ब्रैडशॉ के बीच संगोली की संधि हुई। ये संगोली नामक स्थान पूछ लेते कहाँ है, तो ये बिहार में है, ठीक है, एग्जाम में आ चुका है। गजराज मिश्र जो थे वो रण बहादुर शाह के गुरु थे। संगोली संधि के अनुसार टिहरी रियासत सुदर्शन शाह को प्रदान की गई और शेष को नॉन रेगुलेशन प्रांत बना दिया गया। नॉन रेगुलेशन प्रांत अठारह सौ इक्यानवे में खत्म हुआ था। 1901 में संयुक्त प्रांत आगरा और अवध बना, उत्तराखंड को इसमें मिला दिया गया, ठीक है। 1816 में अंग्रेजी सेना ने नेपाल पर चढ़ाई की और अंततः 4 मार्च 1816 को संगोली की संधि लागू हुई, या कह सकते हैं नेपाल सरकार ने संगोली की संधि को स्वीकार किया, ठीक है। और फिर है गोरखा के सेना नायक जो आपने ज़्यादातर अभी तक सुनी लिए, अमर सिंह थापा, हस्ती दल चौतरिया, रणजोर थापा, ठीक है। और है नेपाल सर्वा सरकार का सर्वोत्तम अलंकार काजी से अमर सिंह थापा को विभूषित किया गया था। पहला भूमि बंदोबस्त सत्रह सौ इक्यानवे बयानवे में सूबा जोगा मल्ल ने किया, जिसमें 20 नाली जमीन पे एक रुपये टैक्स लगाने का प्रावधान किया गया था। रण बहादुर जो है साधु थे, जो उस समय उनका नाम क्या था, निर्गुणानंद नाम रखा था। और रण बहादुर चंद्रिका की रचना मौला राम के द्वारा की गई, जिसके लिए नेपाल सरकार ने उन्हें जागीरें भी भेंट की थी। अब आ जाते हैं कुछ दूसरी जो हम हमारी बुक है, दिनेश बिष्ट जी की एक बुक है, उसका उससे रिवीजन देख लेते हैं गोरखा काल का एमसीक्यू। संगोली की संधि को कब स्वीकारा गया? 4 मार्च 1816, ठीक है। और संधि को वैसे कुछ जगह दिसंबर दिया है और कुछ जगह नवंबर दिया है, है ना। तो मेरे हिसाब से 28 नवंबर जो है 1815 ज़्यादा सही होगा, ठीक है। अगर आपको कुछ डाउट लगता है तो इसमें कमेंट करना। संगोली की संधि जो है अट्ठाईस नवंबर 1815 लागू हुई है 4 मार्च 1816, ठीक है। ब्राह्मणों से कौन सा कर था? कुसई, ये हमने सब पढ़ लिए। अशोक चंद्र का गोपेश्वर त्रिशूल लेख कब का है? तो यह है 1191 का। जो नए क्वेश्चन है वही बता रहा हूँ आपको इसमें। राय जाति की बहादुरी से खुश होकर गोरखों ने उन्हें क्या उपाधि दी? तो सुब्बा की उपाधि दी थी। हिंदू और भोटिया बुनकरों से कौन सा टैक्स लिया जाता था? ये था टानकर या तानकर।
ठीक है, रण बहादुर चंद्रिका की रचना की थी मौला राम ने, किसके समय की थी? तो ये हस्तीदल चौतरिया के समय। फिर बाउली की गढ़ किला कब बना? सत्रह सौ इक्यानवे। ठीक है, गोरखा इतना शासकीय भार जनता पर थोपते थे कि किसी के सर पर बाल नहीं उगते थे। ये किसने कहा? ये गुमानी पंत, यानी कुमाऊं के पहले कवि गुमानी कवि लोकरत्न पंत ने कहा था। गोरखों के समय जंदाव या जुनियाव किससे संबंधित था? ये चोरी से संबंधित था। ठीक है, थोड़ा और देख लेते हैं। स्वामी निर्गुणानंद यानी रण बहादुर शाह। अच्छा, अब हो गए। 1812 में भू राजस्व व्यवस्था किसने शुरू की? काजी बहादुर भंडारी ने। हस्ती दल चौतरिया कब शहीद हुए? तेईस अप्रैल अठारह सौ पंद्रह। गोरखाकालीन कोर्ट के अन्य न्यायाधीश क्या कहलाए? तो मुख्य न्यायाधीश थे विचारी, अन्यों को सभा भी कहा गया इसमें, सभा। गोरखाकालीन कोर्ट कहाँ थी? ये थी अल्मोड़ा में। ठीक है, तो ये हो गया आपके गोरखा काल वाला टॉपिक हमने इसमें करवा दिया। अभी हम दूसरा टॉपिक लेंगे कोई, जैसे परमार, चंद, कुणिंद, उत्तराखंड इतिहास से कोई अगले टॉपिक पे उस पर पीडीएफ आपका एक्सप्लेन करेंगे। धन्यवाद।